फिल्म की शुरुआत साल 2130 में होती है, जब समुद्र का स्तर बढ़ने लगा था। शहर पानी में डूब चुके थे। इस वजह से इंसान अंतरिक्ष में रहने के लिए चले जाते हैं। उन्होंने वहाँ पे गोल आकार का space station बनाया था। पूरे स्टेशन को अलग अलग कॉलोनी में बांट दिया गया और फिर कुछ सालों बाद उनमें से तीन कॉलोनी ने बाकियों के खिलाफ जंग छेड़ दी। खास बात ये थी, इस जंग में रोबोट का इस्तेमाल किया जाता है। फिल्म की मेन एक्ट्रेस, जिनका नाम कैप्टन यून होता है, रोबोट से लड़ाई कर रही होती है। कैप्टन यून रोबोट्स को मारने के लिए फेमस थी। उनकी सारी टीम की मौत हो चुकी थी और फिर डॉग के जैसे चार पांव पे चलने वाले रोबोट को दिखाते हैं। इसके ऊपर बंदूक लगी हुई थी और वो उसे कैप्टन यून पे फायर करता है। कैप्टन यून भागती है। रोबोट उनका पीछा करने के लिए अपने पाँव को पहियों में बदल देता है। कैप्टन यून ग्रेनेड से उस रोबोट को आग लगा देती है, लेकिन रोबोट एक तरह की गैस छोड़ के आग को बुझा देता है। रोबोट फिर से फायरिंग करता है। इससे कैप्टन यून के हाथ में गोली लग जाती है। तभी उनकी आंखें सफेद पड़ने लगती है और बॉडी फ्रीज हो जाती है। आसपास की सारी बिल्डिंग गायब होने लगती है। कैप्टन यून एक कमरे में थी, तभी कुछ वैज्ञानिक उस कमरे में आते हैं। इससे मालूम चलता है कि ये लड़ाई का सिमुलेशन था, ये गेम खेलने जैसा होता है। कैप्टन यून एक रोबोट थी, उनकी टेस्टिंग चल रही होती है। एक वैज्ञानिक कैप्टन यून के सिर में तार लगा देता है ताकि सिमुलेशन का डेटा डिलीट कर सके। दरअसल उन्हें एक कंपनी ने बनाया था जो लड़ाई करने के लिए रोबोट बनाती है। इस कंपनी का नाम क्रोनोइड था। इसकी फैक्ट्री को दिखाते हैं जहाँ पे रोबोट के चेहरे बनाए जा रहे थे। कैप्टन यून को लैब में ले जाके उनके हाथ पांव को अलग कर दिया जाता है। कैप्टन यून को बनाने वाली वैज्ञानिक को दिखाते हैं। इनका नाम सीओ था। वो कंपनी के डायरेक्टर से मिलती है। डायरेक्टर उन्हें मीटिंग में चलने को कहता है। वहाँ पे मिलिट्री के लोग बैठे हुए थे जो ये देखने के लिए आए होते हैं कैप्टन यून लड़ाई के लिए तैयार है क्या। मीटिंग के अंदर बताया जाता है कैप्टन यून रोबोट्स को मारने के लिए फेमस थी। लोगों को उनसे उम्मीद थी कैप्टन यून कॉलोनीज की जंग को खत्म कर देगी, लेकिन एक मिशन के दौरान कैप्टन यून को गोली लगने से वो कोमा में चली जाती है। वो जंग खत्म होने की बजाय चालीस साल तक और खिंच गई। कैप्टन यून के पास लड़ाई का एक्सपीरियंस था और उस कंपनी ने उनके दिमाग की नकल करके रोबोट में डालना चालू कर दिया। वो रोबोट असली कैप्टन यून के जैसे लड़ाई कर सकते थे। सीईओ प्रेजेंटेशन में बताती है कैप्टन यून उसकी मॉम थी। दरअसल वो इसी वजह से उस रोबोट को बनाने में मेहनत कर रही थी। एक तरह से वो कैप्टन यून को फिर से नई जिंदगी देना चाह रही थी। अगले सीन में कैप्टन यून के रोबो में नकली दिमाग लगाते हुए दिखाते हैं। इसमें कैप्टन यून की सारी यादें और उनका एक्सपीरियंस था। वो सिमुलेशन में प्रैक्टिस करती है। कंप्यूटर होलोग्राम से जंग का जैसा माहौल बना देता है। उनकी बार बार उसी जगह पे मौत हो जाती है जहां असल जिंदगी में उन्हें गोली लगी थी, जब उस डॉग जैसे रोबोट ने उन्हें शूट किया था। एक दिन सीओ उसके कलीग को बताती है जब वो 11 साल की थी उसे लंग कैंसर हो गया था। वो लोग गरीब थे। कैप्टन यून ने मिलिट्री इसीलिए ज्वाइन की थी ताकि वो हॉस्पिटल का खर्चा उठा सके। एक फ्लैशबैक में दिखाते हैं जिस दिन सीओ का ऑपरेशन था उसी दिन कैप्टन यून को गोली लगी थी। सीओ का ध्यान रखने के लिए केवल उसकी दादी थी। सीओ ट्रेन से घर जा रही होती है। खिड़की के बाहर शहर का नजारा दिखाते हैं। लोग सड़कों पर रह रहे थे जहाँ पे गवर्नमेंट उन्हें खाना देती है। हर एक जगह कूड़ा बिखरा हुआ था। रोबोट उसे साफ कर रहे थे। अगले सीन में सीओ हॉस्पिटल में जाती है।
डॉक्टर बताते हैं, सीओ को जो बचपन में लंग कैंसर था, वो वापस आ चुका है। उसके पास केवल तीन महीने हैं। सीओ को ऑप्शन मिलता है, वो चाहे तो उसका दिमाग क्लोन करवा के रोबोट में डलवा सकती है, लेकिन ये तरीका महँगा पड़ेगा। दूसरे ऑप्शन में उसे रोबोट तो फ्री मिलेगा, लेकिन सरकार उसके दिमाग से कितने भी क्लोन बना सकती है। सीओ कहती है वो सोच के जवाब देगी। अपॉइंटमेंट खत्म होने के बाद डॉक्टर चार्ज होने चला जाता है। वो खुद एक रोबोट था। सीओ कैप्टन यून से मिलने जाती है, जो कोमा में थी। वो केवल मशीनों की वजह से ज़िंदा होती है। कैप्टन यून बूढ़ी हो चुकी थी, क्योंकि उनका असली शरीर था। दूसरी ओर कंपनी में कैप्टन यून के रोबोट की टेस्टिंग हो रही थी। डायरेक्टर कैप्टन यून के रोबोट की टांग पे गोली मारने को कहता है। वो ये देखना चाह रहा था कैप्टन यून घायल होने पे कैसा परफॉर्म करती है। कैप्टन यून के दिमाग को दर्द महसूस होने लगता है। ये कंप्यूटर पे लाल रंग का दिख रहा था। सिमुलेशन में कैप्टन यून को बहुत सारे रोबोट घेर लेते हैं। तभी अचानक से कैप्टन यून, जो इतनी देर से दर्द से कांप रही थी, लड़ाई चालू कर देती है। कैप्टन यून का दिमाग लाल रंग से बदलकर पीले रंग का दिखने लगता है। डायरेक्टर बोलता है, वो दिमाग के इसी पीले वाले हिस्से को ढूंढ रहे थे, इसी को लड़ाई वाले रोबोट में डालेंगे। सीईओ ट्रेन से घर जा रही होती है, उसे अंदर डायरेक्टर मिलता है। वो एक ही लाइन को बार बार दोहरा रहा था, मैं कंपनी का डायरेक्टर हूँ, जैसा मैं कहूँगा वैसा ही होगा। सीईओ को ये बात अजीब लगती है। अगले दिन सीईओ डायरेक्टर के साथ फैक्ट्री में होती है। यहाँ पे रोबोट्स के चलने का टेस्ट हो रहा था। रोबोट्स की सिर्फ़ टांगे थी, जिनसे तार जुड़े हुए थे। ऊपर का हिस्सा गायब होता है। सीईओ को मालूम चलता है, कंपनी का चेयरमैन ऑफ़िस में उनका वेट कर रहा है। दरअसल वो कंपनी का मालिक था। सीईओ डायरेक्टर के साथ जब ऑफ़िस में जाती है तो डायरेक्टर फ्रीज हो जाता है। उसकी एक आँख लगातार झपक रही होती है। चेयरमैन बताता है, वो डायरेक्टर दरअसल एक रोबोट है। चेयरमैन ने अपना दिमाग क्लोन करके डायरेक्टर में डाल रखा था, इसलिए वो उसे कंट्रोल कर सकता है। चेयरमैन बताता है, उसी ने दिमाग को क्लोन करने वाली टेक्नोलॉजी का आविष्कार किया था। उसका मकसद था इंसान रोबोट के ज़रिए हमेशा ज़िंदा रह सके। और फिर चेयरमैन कहता है, कॉलोनीज के बीच जंग खत्म होने वाली है। वो तीन कॉलोनी जिन्होंने जंग को चालू किया था, उन्होंने समझौते पर साइन कर दिया है। उन्हें अब लड़ाई के लिए कैप्टन जुन का रोबोट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चेयरमैन मज़ाक करता है, वो अब से घरों की सफ़ाई करने वाले रोबोट बनाएँगे। चेयरमैन जाते हुए उसकी छड़ी पे एक बटन को दबाता है, जिससे डायरेक्टर फिर से नॉर्मल हो जाता है। एक दिन सीईओ उसके कलीग के घर जाती है। अंदर जाने पे उसे कैप्टन यून का रोबोट मिलता है, जो बिकनी में थी। कलीग कैप्टन यून के साथ एंजॉय कर रहा था। सीईओ उस आदमी का गला पकड़ लेती है। वो बताता है, कंपनी के चेयरमैन ने फैसला लिया था, वो कैप्टन यून के रोबोट को सेक्स टॉय के तौर पे मार्केट में उतारेंगे। कैप्टन यून पहले से लोगों में फ़ेमस थी, इसलिए उनसे अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। सीईओ लैब में जाके कैप्टन यून से बात करने के लिए उनके रोबोट को चालू कर देती है। कैप्टन यून के दिमाग में आखिरी यादें उसी दिन की थी जब उनकी बेटी का ऑपरेशन था। कैप्टन यून कहती है, ऑपरेशन वाले दिन उनकी बेटी ने उन्हें किचन दिया था। इस पर डॉल बनी हुई थी। ये गुड लक के लिए था ताकि कैप्टन यून जंग से लौट आए। कैप्टन यून जब उस डॉग जैसे रोबोट से लड़ाई कर रही थी, तब वो किचन उनसे खो गया था। उन्हें वैसा ही किचन गाड़ी से लटका हुआ दिखा, जिससे उनका ध्यान भटक गया और रोबोट ने उन्हें गोली मार दी। ये सुन के सीओ जोरों से रोने लगती है कि उसकी मॉम कितनी ज़्यादा केयर करती थी। सीओ कैप्टन यून को छुड़ाने का प्लान बनाती है। जब कैप्टन यून सोई हुई थी तो सीओ उन्हें असलियत बता देती है। कंपनी वालों ने उनके दिमाग को क्लोन कर लिया था और अब वो उसे सेक्स रोबोट बनाना चाहते हैं। कैप्टन यून के रोबोट की आखिरी बार टेस्टिंग हो रही थी। इस बार सिमुलेशन में जब वो डॉग जैसा रोबोट गोली चलाता है, कैप्टन यून उससे बच जाती है, लेकिन दिखने में ऐसा लगता है कि उन्हें गोली लग चुकी है। कैप्टन यून को रिपेयर के लिए ले जा रहे होते हैं। वो कंपनी के लोगों को पीट के वहाँ से भागने लगती है। वहीं डायरेक्टर कंप्यूटर पे सिमुलेशन का वीडियो देख लेता है। वीडियो को धीमा करने पे मालूम चलता है कैप्टन यून उस गोली से बच गई थी। डायरेक्टर सारा प्लान समझ जाता है। वो कैप्टन यून को रोकने के लिए कंपनी के सारे रोबोट्स को एक्टिवेट करने को कहता है और फिर वो खुद बंदूक लेके कैप्टन यून के पीछे जाता है। इसी बीच सीओ को दिखाते हैं, जो लैब में जाके कैप्टन यून के दिमाग को कंप्यूटर से डिलीट कर देती है। कैप्टन यून के दिमाग की आखिरी कॉपी केवल उस रोबो में थी। कैप्टन यून फैक्ट्री में जाती है, जहाँ पे उन्हीं की शक्ल के बहुत सारे रोबोट रखे हुए थे। तभी उन पे बिना चेहरे वाले बहुत सारे रोबोट हमला करते हैं। इसी बीच में पुलिस वाले रोबोट कैप्टन यून को पकड़ने के लिए कंपनी की बिल्डिंग में पहुँच जाते हैं। फैक्ट्री में कैप्टन यून और वो बिना चेहरे वाले रोबोट में लड़ाई चल रही थी। वो लेजर से कैप्टन यून का एक हाथ काट देती है। तभी पीछे से आके सीओ रोबोट को बंद करने के लिए उसके सिर में तार लगा देती है। सीन चेंज होता है। पुलिस वाले रोबोट फैक्ट्री में जाके कैप्टन यून को गोली मार देते हैं। पुलिस वाला रोबोट फैक्ट्री में लगे कैमरा से जुड़ जाता है। वो पाँच मिनट पहले का वीडियो देखता है। सीओ ने कैप्टन यून का दिमाग निकाल के दूसरे वाले रोबोट में डाल दिया था। इसका चेहरा नहीं था। सीओ उस रोबोट के साथ फैक्ट्री से बाहर चली गई थी। सीओ और कैप्टन यून ट्रेन में होते हैं। उन्हें वहाँ पे डायरेक्टर मिलता है, जिसके हाथ में बंदूक थी। डायरेक्टर सीओ के कंधे में गोली मार देता है। कैप्टन यून डायरेक्टर से लड़ाई करती है, जिस वजह से डायरेक्टर की एक आँख खराब हो जाती है। उसे मालूम चलता है, वो खुद एक रोबोट है। पुलिस वाले रोबोट दूसरी ट्रेन में कैप्टन यून का पीछा कर रहे थे। दूसरी तरफ़ सिविलियन थे तो फायरिंग करने के बजाय पुलिस वाले रोबोट कैप्टन यून वाली ट्रेन पे कूद जाते हैं। कैप्टन यून डायरेक्टर को ट्रेन से बाहर फेंक देती है, लेकिन डायरेक्टर पुलिस वाले रोबोट्स को पकड़ के वापस ट्रेन में आ जाता है। ट्रेन गोलियाँ चलने की वजह से खराब हो जाती है, जिससे वो पूरी नीचे गिरने वाली थी। डायरेक्टर और कैप्टन यून ट्रेन से लटके होते हैं। सीओ कैप्टन यून को बचाने के लिए एक बंदूक से रस्सी छोड़ती है, वहीं डायरेक्टर नीचे गिर जाता है। सीओ का बहुत सारा खून बह चुका था। वो कैप्टन यून को जाने को कहती है। सीओ मरने वाली थी, लेकिन वो आखिरी बार भी अपनी असलियत छुपाती है कि वही उनकी बेटी थी। कैप्टन यून जाने से पहले सीओ को गले लगाती है। सीओ अपनी मॉम की वजह से 25 साल तक ज़िंदा थी और अब उसने भी अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया था।